आज मैंने बनाया है ऑरेंज और गुलाब का डिटॉक्स वाटर। तो उसके लिए मैंने एक ऑरेंज लिया, उसे कट कर लिया है और एक गुलाब लिया है और थोड़ी सी मैंने अदरक ली है और थोड़े से लिया है मैंने मीठे नीम के पत्ते। तो इसे अब हम डालेंगे एक डिटॉक्स बॉटल में। अगर आपके पास डिटॉक्स बॉटल नहीं है तो आप कोई भी कांच की बॉटल यूज़ कर सकते हैं। फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी। इसे आप मॉर्निंग में आठ बजे बना लें और दस बजे से इसे पीना स्टार्ट करें। जैसे जैसे आप इसका पानी पीते जाए वैसे वैसे और पानी ऐड करते जाए और आपको शाम को तीन से चार बजे तक यही पानी पीना है। और उसके बाद में अपने स्नैक्स टाइम में इसमें जो भी फ्रूट्स या सब्जियां रहे वो आप ले सकते हैं। सो ये था मेरा आज का डिटॉक्स वाटर। अब बारी आती है लंच की। लंच आपको 12 से 1 के बीच में कंप्लीट कर लेना है। इसमें मैंने आज बनाया है गाजर की रोटी, पत्ता गोभी मटर की सब्जी, दाल और लिया है साथ में सलाद। आप कई तरह की रोटी बना के ले सकते हैं, जैसे मूली की रोटी भी बना के ले सकते हैं, गाजर की, बीट की या लौकी की, कद्दू की, किसी की भी बना के ले सकते हैं। तो गाजर की रोटी बनाने के लिए मैंने एक कटोरी मिक्स आटा लिया है और उसमें मैंने डाला है आधी कटोरी जितना गाजर का पेस्ट। इसे आप छील के और उसके बाद में मिक्सर के पॉट में डाल के आप इसे बारीक पेस्ट बना लें और फिर जैसे हम आटा लगाते हैं वैसे ही आपको आटा लगा के इसकी रोटी बना लेना है। तो इस तरीके से आप गाजर की भी रोटी बना के अपने लंच में ले सकते हैं और ये आपका Weight loss करने में भी हेल्प करेगी। आप मिक्स आटे की रोटी की जगह आप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। अगर आप गाजर की या मूली की या पालक की कोई भी रोटी बनाए उसके साथ। तो ये था मेरा आज का लंच। अब बारी आती है डिनर की। डिनर आपको शाम को छः से सात के बीच में कंप्लीट कर लेना है। इसमें मैंने आज बनाया है रवा पालक पनीर अप्पे। ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और इसके साथ में हेल्दी भी रहते हैं। और ये जब भी मैं कोई रेसिपी बनाती हूँ तो मैं सबसे पहले यही सोचती हूँ कि मैं उस चीज़ को किस तरीके से हेल्दी बनाऊँ और हेल्दी बनाने के साथ साथ में मैं उसको क्या करूँ जिससे वो टेस्टी भी लगे और हेल्दी भी रहे और आ, हमारा Weight loss करने में भी हेल्प करे। तो आप ये अपने डाइट में बना के खा सकते हैं और ज़रूरी नहीं है जब आप डाइट फॉलो कर रहे हैं तभी ये सब बना के खाएं, आप कभी भी बना के खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगती है। आप कोई भी रेसिपी जितनी भी मैंने बताई है वो आप कभी भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने तो मैंने यहाँ लिया है एक बाउल भर के रवा या सूजी जिसे आप कहते हैं, और फिर इसमें ऐड करेंगे हम पालक का पल्प। इसे आप बारीक पीस लें और फिर इसमें डाल दें और दो चम्मच डाला मैंने दही और इसमें पानी डाल के आप इसका बैटर बना लें। ध्यान रहे ये ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं हो और ज़्यादा पतला भी नहीं हो। फिर इसे 10 से 15 मिनट के लिए आप इसे ऐसे ही छोड़ दें और अब हम बनाएँगे पनीर के बॉल्स। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ ग्रेट किया हुआ पनीर लिया है, उसमें डाला है थोड़ा सा ओरिगेनो, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और इसे अच्छे से मिक्स करके आप इसके एक छोटे छोटे से बॉल्स बना लें। इसी तरीके से आप छोटे छोटे बॉल्स बना लें और जब सूजी को 10 से 15 मिनट हो जाए भिगाने को, तब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज, टमाटर और हरी मिर्ची को बारीक कट करके आप इसमें डाल दें और फिर हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लें। और मिक्स करने के बाद आप इसे एक अलग बर्तन में निकाल लें और इसमें से थोड़ा सा बैटर निकाल लें और फिर इसमें डालें इनो और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। और फिर आप जो अप्पे का साँचा रहता है उसे गर्म कर लें और उसमें डालें थोड़ा सा ऑयल और उसे अच्छे से फैला दें ताकि अप्पे जो बनाए हम वो इसमें चिपके नहीं। और फिर इसमें डालेंगे बैटर। आप इसे हाफ भर दें। इसी तरीके से इस पूरे सब में थोड़ा थोड़ा एक एक चम्मच आप डाल दें और फिर इसमें डालेंगे हम पनीर के जो बॉल्स बनाए थे वो भी इसी में डाल दें और इसे थोड़ा सा हल्के से हाथ से हम इसे प्रेस कर दें ताकि अंदर चला जाए और फिर ये सब में डाल दें आप और उसके बाद में इस पर एक एक चम्मच और बैटर डाल दें और फिर आप इसे अच्छे से कवर करके इसे पाँच से दस मिनट तक पकाएँ। जब आपको लगे कि ये ऊपर से नीचे से हल्के हल्के पक चुके हैं तब इसे आप इसे पलटा दें और दूसरी साइड से भी पकाएँ। इस तरीके से आप इन दोनों इसे आप दोनों तरफ़ से पका लें और ये हमारे अप्पे बनके तैयार है। फिर आप चाहे तो इसे बीच में से कट कर लें और फिर उसके बाद में इसे सर्व करें, या आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। अगर आप ऐसे कट करके सर्व करेंगे तो ये और भी दिखने में भी अच्छे दिखेंगे और खाने में भी टेस्टी लगेंगे। तो इस तरीके से आप रवा पालक पनीर अप्पे बना के अपने लंच में या डिनर में कभी भी आप बना के खा सकते हैं। जब भी आपका कुछ टेस्टी खाने का मन हो तो आप इस तरीके से बना के खा सकते हैं। सो ये थी मेरे आज के रूटीन की रेसिपी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।